हमारा टॉपिक है menstrual cycle. Specially menstrual cycle की बात करते हैं तो साइक्लिक और periodic changes inside the reproductive tract, यानी रिप्रोडक्टिव ट्रैक्ट के अंदर होने वाला जो पीरियोडिक, साइक्लिक या मंथली जो परिवर्तन है, जो चेंजेस हैं, उसी को हम menstrual cycle कह सकते हैं। स्पेशली क्या-क्या चेंजेस होते हैं, तो ओवरीज के अंदर चेंजेस हो सकता है, ठीक है। इसके अलावा हार्मोनल चेंजेस हो सकते हैं, बॉडी के टेम्परेचर में कोई चेंजेस हो सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा यूट्रस की जो लाइनिंग है वहाँ पे भी चेंजेस हो सकते हैं। दूसरी बात, menarche, starting of menstrual cycle. Menstrual cycle के स्टार्टिंग को हम मेनार्च बोलते हैं, जो स्पेशली फीमेल्स में इलेवन ट्वेल्व ईयर्स को अप्रॉक्स माना जाता है, ठीक है। जबकि मेनोपॉज का मीन्स होता है permanent stoppage of menstrual cycle. Menstrual cycle का परमानेंट रुक जाना क्या कहलाता है, मेनोपॉज कहलाता है, जो कि 45 से लेकर के 50 ईयर्स एज तक माना जा सकता है फीमेल्स में। ये फीमेल टू फीमेल वेरी करता है। एक बात और है, परमानेंट स्टॉपेज हम एक वर्ड यूज कर रहे हैं क्योंकि कभी-कभी फीमेल्स में जो menstrual cycle है वो टेम्प्रोरी भी रुकता है। इसके कई कारण हो सकते हैं। टेम्प्रोरी menstrual cycle के रुकने का पहला कारण हो सकता है फीमेल का प्रेग्नेंट होना। अगर फीमेल प्रेग्नेंट है, ठीक है ना, तो उस फीमेल में जो है menstrual cycle next month नहीं स्टार्ट होगा, ठीक है। दूसरा कारण हो सकता है <clears throat> किसी टाइप का हार्मोनल चेंजेस। अगर फीमेल में कोई हार्मोनल चेंजेस है, ठीक है ना, अभी हम लोग हार्मोन्स की भी बात करेंगे, तो भी उस फीमेल्स में menstrual cycle समय पे नहीं आएगा, ठीक है, या रुक सकता है हार्मोनल डिस्टर्बेंस के कारण। या ओवेरियन सिस्ट, ओवरी में या यूट्रस के अंदर किसी प्रकार का सिस्ट हो, घाव हो, ठीक है ना, तो भी menstrual cycle रुक सकता है या टाइम पे नहीं आ सकता है, ठीक है। और menstrual cycle में बहुत ज़्यादा वेरिएशन, अगर एक दो दिनों का वेरिएशन होता है तो ठीक है, लेकिन अगर menstrual cycle में एमसी में ज़्यादा वेरिएशन आता है, पाँच दिनों का, दस दिनों का, पंद्रह दिनों का, ठीक है, तो ये स्वास्थ्य के लिए अच्छा नहीं माना जाता है। अब हम menstrual cycle को स्पेशली अट्ठाईस दिनों में हम डिवाइड करते हैं, एक से लेके अट्ठाईस दिन। तो ज़रा ध्यान दीजिएगा, एक से पाँच दिनों को हम मेंस्ट्रुअल फेजेस कहते हैं। मेंस्ट्रुअल फेजेस में क्या होगा कि स्पेशली फीमेल का जो एंडोमेट्रियम वॉल है वो बॉडी से टूट करके, ठीक है ना, उसमें ऑक्सीजन की सप्लाई घट जाती है और उसका टू थर्ड पार्ट जो है वो बॉडी से बाहर आता है। अभी हम लोग डिस्कस करेंगे। फिर पाँच से लेकर तेरह दिनों के बीच को हम प्री ओवुलेटरी फेज बोलते हैं। प्री ओवुलेटरी फेज का मतलब होता है, ओवुलेशन का मीन्स होता है एग का बाहर निकलना। प्री ओवुलेशन मीन्स एग के बाहर निकलने के पहले का टाइम, प्री ओवुलेशन यानी इस समय एग के अंदर डेवलपमेंट होता होगा, तो इसको pre ovulatory phase. Follicular phase बोलते हैं क्योंकि इस फेज में जो है फॉलिकुलर चेंजेस आते हैं, मतलब कि प्राइमरी जो oocytes हो, सेकेंडरी oocytes और मैच्योर ग्रेफियन फॉलिकल्स में कन्वर्ट होता है, इसलिए इसको फॉलिकुलर फेज या प्रोलिफरेटिव फेज भी बोलते हैं, क्योंकि इसी टाइम जो एंडोमेट्रियम वॉल होगा, ओके, उसके अंदर जो है डेवलपमेंट स्टार्ट हो जाएगा, वो फिर से रिपेयर होने लगेगा। अच्छा नेक्स्ट है आपका चौदहवां दिन। ये फीमेल टू फीमेल वेरी करता है। अगर किसी फीमेल का menstrual cycle तीस दिनों का है तो पंद्रहवें दिन, यानी mid of the menstrual cycle, इसको ओवुलेटरी फ़ेज़ बोलते हैं। यानी इस फ़ेज़ में फीमेल बॉडी के अंदर जो है स्पेशली ओवरी से जो भी एग है वो निकल करके फलोपियन ट्यूब में जाएगा, इसलिए इसको ओवुलेटरी फ़ेज़ बोलते हैं। और नेक्स्ट पंद्रह से लेकर के अट्ठाईस दिनों को post ovulatory phase, luteal phases कहते हैं इसको, ठीक है ना, या इसको हम सिक्रीटरी फ़ेज़ के भी नाम से जानते हैं। अच्छा, अब जो है हम पूरे menstrual cycle में इसको हम अगर एक से लेकर के 28 दिनों के बीच मानते हैं, यहाँ से लेकर यहाँ तक 28 दिनों का है, ठीक है, तो इसमें देखिए क्या-क्या चेंजेस होंगे। शरीर के अंदर यूटेराइन साइकिल यानी यूट्रस की जो दीवार होगी उसमें क्या चेंजेस होंगे, इनका हम लोग डिस्कशन करेंगे। इसके बाद हम लोग डिस्कस करेंगे ओवेरियन हार्मोन्स, ओवरी के अंदर कौन-कौन से हार्मोन्स चेंजेस हो रहे हैं, ठीक है, इन 28 दिनों के बीच। इसके अलावा पिट्यूटरी हार्मोन्स जो होगा एलएच और एफएसएच, इनके अंदर क्या-क्या चेंजेस होते हैं। इसके अलावा बॉडी के टेम्परेचर में क्या चेंजेस आएगा, और साथ ही साथ ओवेरियन साइकिल यानी कि ओवरीज के अंदर जो एग के अंदर डेवलपमेंट है उस पर क्या फ़र्क पड़ेगा। जरा ध्यान से सुनिएगा। स्पेशली अगर हम देखते हैं तो एक से लेकर तेरह दिनों के बीच, वन टू थर्टीन डेजेस, जो प्राइमरी ओसाइट्स होते हैं वो स्पेशली सेकेंडरी ओसाइट्स में, मान लिया ये प्राइमरी ओसाइट्स, ये सेकेंडरी ओसाइट्स, और इसको मान लिया हमने मैच्योर ग्राफियन फॉलिकल्स, यानी ये मैच्योर ग्राफियन फॉलिकल्स हैं। तो बस ऐसे समझिए कि जो प्राइमरी ओसाइट्स है वो सेकेंडरी ओसाइट्स में कन्वर्ट होगा, secondary oocytes mature Graafian follicles में कन्वर्ट हो जाएगा। कब? इन एक से लेकर के तेरह दिनों के बीच। अब जरा ध्यान दीजिएगा, ये जो फोर्टीन डेज होता है, इस चौदहवें दिन जो मैच्योर ग्राफियन फॉलिकल्स है ये बर्स्ट करेगा और इसके अंदर से जो एग है वो यहाँ से बाहर निकल जाएगा। यानी ऐसे समझिए कि अगर ये ओवरी है तो यहाँ से अगर ये बर्स्ट हुआ, आपका मैच्योर ग्राफियन फॉलिकल बर्स्ट हुआ, तो इसके अंदर से एग कहाँ चला जाएगा? फीमेल के फलोपियन ट्यूब या ओवी डक्ट के अंदर चला जाएगा, समझिएगा। तो चौदहवें दिन जो है ओवुलेशन होगा फीमेल बॉडी के अंदर, ठीक है। अब एक बात और है, ओवुलेशन के बाद जो आ, ऐसे समझ लो कि जो खाली डब्बा बचा हुआ है, ग्राफियन फॉलिकल अब खाली बच गया है, इसको कॉर्पस ल्यूटियम नाम देते हैं। Corpus luteum time to time धीरे धीरे श्रिंक करने लगता है और फिर इसे कॉर्पस एल्बिकन्स में कन्वर्ट होने लगता है। एक चीज़ मैं आपको और बता दूँ कि जो ग्राफियन फॉलिकल्स हैं ये एस्ट्रोजन नाम का हार्मोन सिक्रीट करते हैं, जबकि कॉर्पस ल्यूटियम जो होगा वो प्रोजेस्टेरॉन नाम का हार्मोन सिक्रीट करेगा। अब साथ ही साथ अगर एमसी menstrual cycle में हम बॉडी टेम्परेचर की बात करते हैं तो ध्यान दीजिएगा, स्पेशली एक से तेरह दिनों के बीच फीमेल बॉडी में बहुत ज़्यादा कोई चेंजेस देखने को नहीं मिलेगा, लेकिन जिस टाइम ओवुलेशन होगा फीमेल बॉडी के अंदर चौदहवें दिन, उससे लेकर के लगभग लगभग 21 दिन तक बॉडी का टेम्परेचर हल्का बढ़ा रहेगा। स्पेशली जो है ओवुलेशन की ही हम बात करेंगे तो इसी टाइम फीमेल बॉडी का टेम्परेचर इंक्रीज करता है और फिर धीरे धीरे वो सेटल डाउन हो जाता है। यानी बॉडी के टेम्परेचर को देखें तो वो चौदहवें दिन एमसी का जो मिड एज होगा, जिस दिन ओवुलेशन होगा, उस दिन बॉडी का टेम्परेचर इंक्रीज होगा, बढ़ा हुआ होगा। इसके अलावा हम अगर पिट्यूटरी हार्मोन्स की बात करते हैं, आइए थोड़ा सा बताते हैं मैं आपको पिट्यूटरी हार्मोन्स। तो स्पेशली अपने ब्रेन के अंदर एक मास्टर ग्लैंड होता है जिसको बोलते हैं हम पिट्यूटरी ग्लैंड पिट्यूटरी ग्लैंड। तो इस पिट्यूटरी ग्लैंड की बात करते हैं तो यहाँ पर एंटीरियर पिट्यूटरी से दो सेक्स हार्मोन्स रिलीज होते हैं, FSH follicle stimulating hormones and LH luteinizing hormones. तो जरा ध्यान दीजिएगा, ये दोनों के दोनों हार्मोन्स जो हैं, पिट्यूटरी का एफएसएच और एलएच, ये दोनों हार्मोन्स अपने टिप पर होते हैं चौदहवें दिन के बीच, यानी mid age of the MC ये हार्मोन्स अपने टिप पर देखने को मिलेगा, ठीक है। उसके बाद धीरे धीरे ये डाउन हो जाएगा, ठीक है। इसके अलावा हम ओवेरियन हार्मोन्स की अगर हम बात करते हैं, ओवेरियन हार्मोन्स में स्ट्रेडियोल जिसको एस्ट्रोजेन भी कहते हैं, और ये प्रोजेस्टेरॉन है। तो जरा ध्यान दीजिएगा, एस्ट्रोजन का लेवल जो है एक पहले दिन एकदम नॉर्मल था और ये तेरहवें या चौदहवें दिन जाकर के अपने एकदम पिक पे होगा। इसका भी मैं आपको जवाब दे दूं, क्योंकि एस्ट्रोजन हार्मोन्स का लेवल क्यों बढ़ रहा है, क्योंकि ये जो मैच्योर ग्राफियन फॉलिकल्स हैं, सेकेंडरी और मैच्योर ग्राफियन फॉलिकल्स, यही एस्ट्रोजन हार्मोन्स का सिक्रीशन करते हैं। इसलिए एस्ट्रोजन हार्मोन्स का लेवल चौदहवें दिन mid age of the MC आपका पूरा फुल होगा। जबकि प्रोजेस्टेरॉन हार्मोन्स की अगर हम बात करें तो ये प्रोजेस्टेरॉन हार्मोन्स जो है ये ओवुलेशन के बाद कॉर्पस ल्यूटियम में भी कुछ देर पहले मैंने आपको बताया, तो कॉर्पस ल्यूटियम से प्रोजेस्टेरॉन नाम का हार्मोन्स रिलीज होता है, ठीक है। तो ये प्रोजेस्टेरॉन हार्मोन्स का जो लेवल होगा ये चौदहवें दिन के बाद से, यानी पंद्रहवें दिन से लेकर के, ठीक है, इक्कीसवें बाईसवें दिन तक अपने टॉप पे होगा, ठीक है। ये एक तरह से कह सकते हो कि ये प्रेगनेंसी हार्मोन्स भी ये प्रेगनेंसी में हेल्प करता है, ठीक है। अब आइए हम बात करते हैं सबसे लास्ट में यूटेरस की, फीमेल के यूटेरस की बात करते हैं, ठीक है। तो जरा ध्यान दीजिएगा, अगर मैं यूट्रस समझाने की कोशिश करूं, ठीक है, तो यहाँ पे मैं एक नॉर्मल सा फिगर बना रहा हूँ, ओके। ये हो गया फलोपियन ट्यूब और ये हमारे यूट्रस की लाइनिंग है, ठीक है ना, फीमेल बॉडी के यूट्रस की ये ऐसे एक एज्यूम कर लिया, ये लाइनिंग है। तो इस में तीन तरह के मेम्ब्रेन होते हैं, पेरीमीट्रियम, मायोमेट्रियम, एंडोमेट्रियम। तो ये सबसे अंदर वाला जो लेयर होता है इसको एंडोमेट्रियम वॉल बोलते हैं। क्या बोलते हैं? ये जो सबसे अंदर वाला लेयर है इसको एंडोमेट्रियम वॉल बोलते हैं, ठीक है। तो जरा ध्यान से समझिएगा, <clears throat> स्पेशली होता क्या है कि इन एक से लेके पाँच दिनों के बीच, थोड़ा सा डिटेल मैं करना चाहूंगा मेंस्ट्रुअल फेज को, एक से लेके पांच दिनों के बीच क्या होता है, एफएसएच और एलएच नाम के हार्मोन्स का लेवल बहुत ही डाउन होता है, फॉलिकल स्टिमुलेटिंग हार्मोन्स और ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन्स का लेवल बहुत ही डाउन होता है, जिसके कारण एस्ट्रोजन और प्रोजेस्टेरॉन नाम का हार्मोन्स जो होगा उसका भी लेवल डाउन हो जाएगा, जिसके कारण क्या होगा, ये स्टिमुलेट करता है। क्या स्टिमुलेट करता है? पीजीएस, प्रोस्टाग्लैंडिन्स हार्मोन्स। इसको हम शॉर्ट में पीजीएस या प्रोस्टाग्लैंडिन्स हार्मोन्स के भी नाम से जानते हैं। तो ये प्रोस्टाग्लैंडिन्स हार्मोन्स को स्टिमुलेट करेगा और ये प्रोस्टाग्लैंडिन्स हार्मोन्स करेंगे क्या कि यूटरस के अंदर जो भी आर्टेरियोल्स हैं, ब्लड को सप्लाई करने वाले आर्टरीज हैं, इनको सिकोड़ देता है, जिससे यहाँ पर ऑक्सीजन की सप्लाई बंद हो जाती है। यानी मैं आपको साधारण तरीके से बताऊँ तो एमसी में जो भी ब्लड की, जो भी ब्लड बॉडी से बाहर आता है लगभग 50 से लेके 150 एमएल तक फीमेल बॉडी के अंदर, उसमें एंडोमेट्रियम वॉल का टू थर्ड पार्ट होता है। एंडोमेट्रियम वॉल का टू, टू थर्ड पार्ट आपका स्पेशली क्या होगा, ये एपिथेलियल टिश्यूज होंगे। साथ ही साथ पिछले महीने का जो ओवा अनफर्टिलाइज होगा वो बॉडी से बाहर निकलेगा, साथ ही साथ म्यूकस बॉडी से बाहर निकलेगा और कुछ स्पेशल टाइप के जो भी हार्मोन्स जो भी यूज नहीं हुए हैं वो बॉडी से बाहर निकल सकता है। मैंने बताने की ये कोशिश की है कि स्पेशली एक से लेकर पाँच दिनों के बीच आप देख सकते हैं कि ये जो एंडोमेट्रियम वॉल है, अभी जो मैंने फिगर के द्वारा आपको बताया है, ठीक है ना, फीमेल के यूट्रस का जो एंडोमेट्रियम वॉल है ये देखिए बर्स्ट कर चुका है, ठीक है, और बर्स्ट करके ये एंडोमेट्रियम वॉल क्या है, खत्म हो चुका है। फिर फॉलिकुलर फेज में देखिएगा कि वापस जो एंडोमेट्रियम वॉल है इसमें फिर से रिपेयरमेंट स्टार्ट हो गया है, ओके, इसमें वापस रिपेयरमेंट स्टार्ट हो गया है। और चौदहवें दिन के बाद से देखिए आप 28 दिनों तक तो लगातार एंडोमेट्रियम वॉल में जो है वो थिकनिंग बढ़ती चली जा रही है। यानी आप देख सकते हो कि जो एंडोमेट्रियम वॉल है इसमें क्या-क्या परिवर्तन होते हैं, तो स्पेशली ये हाईली वैस्कुलर, हाईली वैस्कुलर यानी कि इसमें ढेर सारे ब्लड वेसल्स बन रहे हैं, और हाईली ग्लैंडुलर, हाईली ग्लैंडुलर और इसमें ढेर सारे ग्लैंड्स का भी फॉर्मेशन हो रहा है। यानी आप देख सकते हो कि एक से लेकर पाँच दिनों के बीच जिस यूट्रस के एंडोमेट्रियम वॉल की शेडिंग हो गई थी वो टूट कर बॉडी से बाहर आ गया था, वो फिर से वापस छठवें दिन से लेकर के 28 दिनों के बीच स्पेशली इसका क्या है, डेवलपमेंट होता रहता है। स्पेशली 6 से 13 या 14 दिनों के बीच क्या है कि ये हाईली वैस्कुलर होता है, और पंद्रहवें से लेकर के 21, 22, 23 दिनों तक क्या है ये हाईली ग्लैंडुलर, इसमें ग्लैंड्स का फॉर्मेशन स्टार्ट होता है। दो चीज़ों और डिस्कस कर लेते हैं हम लोग, L M P and E D D. E D D, L M P का मतलब होता है लास्ट मेंस्ट्रुअल फेज और ई डी डी का मतलब होता है expected date of delivery. Means ऐसे कह सकते हो कि अगर किसी फीमेल का एल एम पी यानी लास्ट मेंस्ट्रुअल टाइम जो था वो 1 जुलाई है, तो उसका एक्सपेक्टेड डेट ऑफ डिलीवरी क्या होगा। तो सिंपल सी बात है, इस 1 जुलाई में करते क्या हैं हम, सात दिन जोड़ करके नाइन मंथ और जोड़ देते हैं, नाइन मंथ, ठीक है। तो एक्सपेक्टेड डेट ऑफ डिलीवरी आ जाती है। यानी ऐसे समझ लीजिए एक जुलाई अगर किसी फीमेल का मेंस्ट्रुअल टाइम था, मेंस्ट्रुएशन उसको आया था, तो उसमें सात दिन जोड़ेंगे और वापस नाइन मंथ और ऐड कर देंगे, तो उसका एक्सपेक्टेड डेट ऑफ डिलीवरी आ जाएगा। एक छोटा सा टॉपिक और मैं यहाँ पे डिस्कस कर देता हूँ कि स्पेशली एस्ट्रस साइकिल क्या होता है। तो जरा ध्यान दीजिएगा, cyclic changes in female reproductive tract of non primates. Cyclic changes, यहाँ भी साइक्लिक चेंजेस होता है, लेकिन वो किस में होता है, नॉन प्राइमेट्स मैमल्स में होता है। नॉन प्राइमेट्स मैमल्स की बात करते हो तो जैसे डॉग्स, फॉक्स, बियर, बैट, ठीक है ना, माउस, स्क्वायरल, काउज, शिप। अब जरा ध्यान दीजिएगा, नो मेंस्ट्रुएशन, एक्चुअल में जो एस्ट्रस साइकिल होता है गाय भैंस बकरियों में, इनमें कोई मेंस्ट्रुएशन या ब्लीडिंग नहीं होता है, पहली बात। अगली बात अगर करते हैं तो इनमें पीरियड ऑफ हीट, आपने देखा होगा कि गाय भैंस जो है एक उनका एक स्पेसिफिक पीरियड आता है जिसमें जिस समय ये बहुत ज़्यादा आवाज़ निकालती हैं, बहुत ज़्यादा चिल्लाती हैं और उनके बॉडी का टेम्परेचर भी बड़ा होता है। इस पीरियड को बोलते हैं हीट पीरियड या पीरियड ऑफ हीट। इसमें क्या होता है कि उन फीमेल्स के अंदर एस्ट्रोजन नाम के हार्मोन्स का जो लेवल है वो काफ़ी अपने पिक पे होता है, जिसको पीरियड ऑफ हीट के नाम से जानते हैं। मतलब उस समय वो फीमेल प्रेग्नेंट होने लायक होती है। अगली बात करते हैं तो स्पेशली इसमें जो है ब्रीडिंग सीजन होता है। ध्यान दीजिएगा, ब्रीडिंग और नॉन ब्रीडिंग दो तरह के सीजन होते हैं, ठीक है। तो ब्रीडिंग सीजन में ही एस्ट्रस साइकिल चलेगा और वो फीमेल प्रेग्नेंट होगी। नॉन ब्रीडिंग सीजन में वो फीमेल में एस्ट्रस साइकिल नहीं चलेगा, इसको एन एस्ट्रम भी कहते हैं, ठीक है। अब दो तरह के एनिमल होते हैं नॉन प्राइमेट्स में, मोनोएस्ट्रस और पॉलीएस्ट्रस। मोनोएस्ट्रस में डॉग, फॉक्स, बियर और बैट, मतलब क्या है कि इनमें एक सीजन में एक बार जो है एस्ट्रस साइकिल चलेगा, ठीक है। और जबकि पॉलीएस्ट्रस का मतलब होता है कि एक साल में इनमें कई बार एस्ट्रस साइकिल चलेगा। मतलब कि ऐसे समझ लो जैसे माउस की बात करते हैं, माउस एक महीने में दो बार तक बच्चे दे सकता है, स्क्वायरल है, काउज है, सिप है, तो इनमें एक साल में कई बार एस्ट्रस साइकिल चलेगा, मतलब ये वन ईयर में कई बार बच्चे पैदा कर सकते हैं। मोनोएस्ट्रस में क्या है कि एक ब्रीडिंग सीजन में ये वन टाइम एक बार ही बच्चे पैदा कर सकते हैं।